मतुरा के बाल सुधार ग्रेह से लापरवाही की खबर सामने आई है जहां से 14 बाल कैदी पूरे स्टाफ की मौजूदगी में जेल से फरार हो गए और किसी को खबर भी नहीं हुई गटना देर रात 3 बजे की है बाल सुधार ग्रेह में बंद 14 बाल कैदियों ने जेल की खिड़की की ग्रिल तोड़ी और फरार हो गए हैरानी की बात यह है कि सभी बाल कैदी में गेट से फरार हुए लेकिन किसी भी गाड और सुरक्षा कर्मी को इसकी खबर भी नहीं लगी बाल कैदियों के भागने की सूचना से पुलिस प्रशासन में हर कंप मच गया पुलिस के अधिकारी जेल पहुँच कर मामले की जाच में जुट गए कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने साथ बाल कैदियों को खोच लिया है कैदियों के बगने की जानकारी आई यह क्या मामला ताब होगा पुलिस ने कोशिश कर रही है तो चौदा में से जो साथ हैं उनको रिकवर कर लिया गया है बाकियों के लिए भी अभिरक्षा में जल्द ही ले लिया जाएगा इस समंद्ध में तहरीर प्राप्त होते ही इसमें गद्मा पंजिक्रित किया जाएगा और अगर किसी की संद्धता पाई जाती है किसी के सतर पर यहां पर लापरवाई पाई जाती है तो उसके धार पर भी कारवई यह आने वाले प्राव में की देर रात दीवार कूद कर बाल कैदी फरार हुए थे जिनका हमने काफी दूर तक पीछा किया लेकिन पकड़ नहीं प जारी किनके मामलों आचेते हैं जी किनके मामलों बंद जाएगे यह सब हीनियस कराई मैं 302-376 तो किस सारे से भागे यह यह सर जंगला ताट कुदिया है कई दिन से हंगामा मचा रहे थे यहां पर बच्चे संख्या 30 बच्चों को रहने की जगए है यहां 106 बच्चे हैं इस तरह स्टाफ की मौझूदगी में 14 बाल कैदियों का फरार हो जाना प्रिशासन और जेल स्टाफ को सीधी चुनौति देने जैसा है हाला कि मतरा बाल सुधार ग्रे से बाल आरोपियों के भागने की घटनाएं पहले भी हो चुकी है पंजाब के सिरी के लिए मतरा से मदन सारस्वत की रिपोर्ट